सोशल मीडिया पर एक मार्बल फैक्टरी का वीडियो शेर किया गया इसमें दिखाया गया कि कैसे वेस्ट कांच से कंचों को बनाया जाता है क्या आपने बच्पन में कंचे खेले हैं नम्सकार डेश ओनलाइन में आपका स्वागत हैं कांच की इन छोटी छोटी गोलियों को जमा करने का उस समय अलगी क्रेज हुआ करता था हर 90 के दशक में पैदा हुआ बच्चा कंचों को आज भी देखकर खुश हो जाता है आखिर हो भी क्यों ना इन कंचों के साथ ही तो ज्यादातर का बच्पन बीता होता है कई ऐसे लोग हैं जिन्होंने इन कंचों से खेला तो होगा लेकिन उन्हें ये नहीं पता की इनका निर्मान कैसे होता है सोशल मीडिया पर कंचों के फैक्टरी का एक वीडियो शेयर किया गया इसमें दिखाया गया की जिन कंचों से बच्पन में हम इतना खेले आखिर वो बनते कैसे हैं वीडियो देखने के बाद आपको ह हैरानी होगी कि क्या इतना मुश्किल होता है इन कंचों का निर्मान कांच की तूटी बोतले और टुकडों से बनाई जाती है ये छोटी छोटी गोलिया काफी रिस्की है निर्मान सोशल मीडिया साइट इंस्टाग्राम पर इन कंचों के निर्मान का वीडियो शेयर किया इसे कंचे बनाने वाली फैक्टरी में रिकॉर्ड किया गया फैक्टरी के मजदूरों को कांच के इन टुकडों को इककठा कर पहले आग की भटी में जोंकते देखा गया इसके बाद ये टुकडे पिघल जाते हैं जहां से इने मशीनों से गुजार कर गोल आकार दिया जाता है आखिर में इनकी कटिंक कर इने एक जगा जमा कर लिया जाता है कई जगों पर होते हैं इस्तेमाल कंचे हमने बच्पन में खूब खेले हैं लेकिन क्या आप जानते हैं कि खेलने के अलावा इन कंचों का क्या यूज है? वोटका की बोतल में कंचों का इस्तेमाल किया जाता है. ये ड्रिंक के कार्बन प्रेशर के लिए यूज किया जाता है. इसके अलावा कई cold drinks में भी इनका प्रयोग किया जाता है. आज के समय में इन कांच के marbles को कई तरह के artwork में भी यूज किया जाता है.